समाधान।
यही सत्य है, ये वही समय चल रहा है और परमात्मा का अवतरण हो रहा है, डेली होता है और हम में से अनेक आत्माएं उनसे डायरेक्टली जुड़ चुके हैं। इसी समय वो सत्य ज्ञान का प्रकाश फैलाकर, अनेक आत्माओं को प्योर बनाकर, ये प्योरिटी का प्रकाश फैलाकर, सबको राजयोग सिखाकर, राजयोग के द्वारा श्रेष्ठ वाइब्रेशंस फैलाकर इस कलयुग को सतयुग में बदल कर जाते हैं।
हम्म, हम्म।
तो ये वही समय चल रहा है। इसलिए मैं सभी उन भक्तों से कहूंगा जो भगवान का आह्वान कर रहे हैं, आज करेंगे, अब बुलाओ नहीं, वो तुम्हें बुला रहा है कि बच्चे तुम मुझे बुलाते थे, अब मैं आ गया हूं, अब तुम मेरे पास आ जाओ।
जी। हम्म, हम्म। जी, जी, जी। पता जी, अ, जैसे आपने कहा कि कई बार उनके अवतरण को आपने देखा, अब भी देख रहे हैं, अनुभव कर रहे हैं। कुछ भक्त ऐसे हैं जो चाहते तो हैं कि हम भी उन्हें देखें, जानें, क्या उन्हें भी ऐसी अनुभूति हो सकती है जब शायद ना होती हो तो फिर से वो उसी मार्ग पे चल पड़ते हैं जिस मार्ग पे वो चलते आ रहे हैं?
देखिए, भक्ति का मार्ग अलग है, उसमें प्रार्थनाएं हैं, उसमें पूजन है, जागरण है, व्रत नियम है और उसका आह्वान करते हैं।
हम्म। जी।
ये हुई भक्ति। लेकिन उनका आह्वान कभी तो पूर्ण होगा। जिसको वो हजारों साल से बुला रहे हैं, आखिर कभी तो वो उनकी बुलावा सुनकर इस धरा पर आएगा ना।
हम्म।
तो ये वो समय चल रहा है जब सबकी भक्ति के पूर्ण होने का समय है और सबके आह्वान पर वो अवतरित होकर कार्य कर रहा है। इसलिए जो भी भक्त अपने परम पिता से मिलना चाहते हो, शिव से मिलना चाहते हो, उनको वो बुला रहा है, आ जाओ मैं तुमसे मिलने के लिए, तुम्हें सत्य ज्ञान देने के लिए, तुम्हारी भक्ति का फल देने के लिए मैं आ गया हूं, तुम आ जाओ।
हम्म।
तो उनको आ जाना चाहिए।
जी, जी, जी। तो मतलब क्या ये झोली भरने का यही वक्त है कि भगवान ने, भोलेनाथ ने सबकी झोली भर दी?
भक्त लोग ये गायन करते ही हैं कि बम बम भोला भर दे झोली। तो झोली कौन सी? एक्चुअली तो वो सर्व खजाने देकर जाता है, वो मनुष्य आत्माओं का श्रेष्ठ भाग्य बनाकर जाता है। सबकी जब झोली खाली हो चुकी है ना, यानी सभी एक तरह से बैगर हैं, सुख शांति के कोई बैगर हैं, कोई खुशी और प्रेम के बैगर हैं, हैं किसी के पास धन है तो शांति नहीं है, धन बहुत है लेकिन परमात्मा से नाता न होने के कारण आपस में संघर्ष है संबंधों में, तो खाली हो चुके हैं एक तरह से।
हम्म।
तो भगवान आकर अपनी शक्तियां देकर, अपना प्रेम देकर, पवित्र बनने का मंत्र देकर सबको भरपूर करके जाते हैं।
इस पर्व पे सबकी कामना यही जरूर होती है भ्राता जी कि परमात्मा शिव भोलेनाथ हमारी झोली अवश्य भरेंगे और कोई ना कोई उनकी कामना अवश्य होती है। इस शिवरात्रि में क्या ऐसा करें कि उनकी ये जो मनोकामना है, कोई भी उनकी मनोकामना है, वो पूर्ण हो जाए?
देखिए, शिव आए हैं सबकी मनोकामनाएं पूर्ण करने।
लेकिन वो कामनाएं श्रेष्ठ होनी चाहिए।
हम्म।
कोई बुरी कामना रखे, पड़ोसी को तंग करने की कामना रखे, किसी को मार देने की कामना रखे, ये शिव पूरी नहीं करते हैं।
<laughs> हम्म।
लेकिन जो शुभ कामनाएं हैं, जो श्रेष्ठ कामनाएं हैं, उनको वो अवश्य पूरी करते हैं। तो आज शिव के मंदिर में लोग भिन्न भिन्न कामनाएं मन में लेकर जाएंगे, लेकिन सबसे बड़ी कामना की तृप्ति प्रभु मिलन है।
जी, जी। हम्म।
सबसे बड़ी कामना वही थी ना हमारी, जन्म जन्म तुम मिल जाओ फिर हमें कुछ नहीं चाहिए। तो इस समय वे आकर हमें मार्ग दिखा रहे हैं कि तुम अपनी कामनाओं को कैसे पूर्ण करो और तुम इतने भरपूर हो जाओ कि तुम दूसरों की कामनाओं को पूर्ण करने लगो।